श्रीमद् भगवद गीता भगवान श्री कृष्ण के मुखार बिंदु से यह निर्गत वाणी है जिन्होंने अर्जुन के प्रति कही है। और यह एकादशी के दिन ही, मोक्षदा एकादशी के दिन भगवान के मुखारबिंदु से युद्ध के मैदान में गीता भगवान के मुखारबिंदु से निर्गत हुई और उसमें उन्होंने अर्जुन को उपदेश दिया। और विश्व का प्रसिद्ध श्लोक जो है, विश्व में जो है सब कर्म का जो प्रसिद्ध श्लोक है उन्होंने दिया, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। तो कर्म करने के बारे में उन्होंने प्रेरित किया। भगवान के मुखारबिंदु से निकली हुई गीता में कर्म की परिभाषा दी गई है, योग के विषय में बतलाया गया है और किस प्रकार से व्यक्ति अपना जीवन यापन करे, किस प्रकार। गीता एक ऐसी चीज़ है, आपने पूछा कि भगवान के मुखारबिंदु से निकली हुई है, एक ऐसी चीज़ है कि गीत श्रीमद् गीता जी बतलाती है कि हम कैसे बोलें। अनुद्वेग कर्म वाक्यम सत्यम प्रियहितम च, क्या खाएं, कैसे सोएं, कितना युक्ता आहार विहारस्य, इस तरह करके श्रीमद् भगवद गीता में भगवान ने जीवन के जितने भी सिद्धांत हैं सभी पर उन्होंने अपना प्रकाश डाला है। और सबसे महत्वपूर्ण बात आपने कहा कि इस दिन क्या करें एकादशी के दिन, तो इस दिन एकादशी के दिन विशेष करके व्यक्ति अगर अपने पितरों से, पितृ से मुक्त होना चाहता है या पितृ संबंधी कोई समस्या हो तो उसके निराकरण के लिए गीता के सातवें अध्याय का पाठ उस दिन करना चाहिए, जो बहुत ही लाभप्रद होता है। और उसमें विशेष करके उसमें एक श्लोक है, यो यो याम याम तनुम भक्तिम श्रद्धाम अर्चतुमिच्छति, मतलब जिस जिस रूप में आप अपनी भक्ति श्रद्धा अर्चित करते मुझे देते हैं वह सब मैं ही देता हूँ, भगवान ने कहा है। इस प्रकार सातवें अध्याय का पारायण करना चाहिए। जय श्री कृष्ण।